प्रधान मंत्री आबास योजना, आबास प्लस और इंद्रा आबास के पुर्वाने आबास को पूर्ण कराने के वोड़े से अबेठा कायजित की गई थी जिले के सभी प्रखंडों और उसके जो आबास सहायक है उनके साथ समच्छा की गई है जिन लोगों ने रासी लेने के बाद भी निर्मान कारी सुरू नहीं किया है उन पे सर्टिफिकेट केस दायर करने के लिए निर्डेश दिये गए हैं जो लोग इस चेताबनी के बाद भी सफेद नोटिस लाल नोटिस के बाद भी निर्मान पूरा नहीं करेंगे तो सर्टिफिकेट केस करके फिर डिस्ट्रेश वारंट बड़ी वारंट करके रासी रिकम्री की कर रहे हैं जानकारी हुई है अभी हम लोग सहरी छेत्र में जहां पे पानी की समस्या उसे टेंकर से भी पानी देने के लिए निर्डेश दिये गए हैं कुछ जगा पे जो पाइपलाइन है उसको दुरुस्त करने के निर्डेश दिये गए हैं और चापा कल मरम्मती के लिए पीएचेटी के माध्यों से दल सभी जगा भेजा गिया है उसको और सघंता से हम लोग उसको ठीक कराने का रहा है सर एक चीज है कि ये पानी का लेयर नीचे जा रहा है समर्सेवल अधिक लगती जा रहा है अगर सरवे का देखा जाए तो दर्भंगा में बहुत ज्यादा समर्सेवल हो गया क्या इस पर कोई सीमित दारा है या कुछ इस पर कोई कानूनी प्रकार से नहीं है जिसको इंफोर्स करने के लिए प्रामधान हो वेकि इसे आच्रण में अपनाई जाने की ज़रत है प्रेरिप की जाने की ज़रत है कि हम लोग जल का बचाओ करें सचेयन करें हमारे जो जलासे हैं जो वाटर बडीज हैं उसमें हम लोग जल सर्दक्षित रखेंगें तो हमा आवास योजना और आवास प्लस की समिक्षा की गई इसमें दर्बंगा जिला में जो कारे कराया गया है उस पे विमर्श किया गया एवां आगे कित तरह से हम लोगों को जितने भी लाबुकों को प्रतन किष्ट की राशी मिल गई है उसके आवास को कून शिगरता से करवा इसमें चर्चा की गई है एप्रिल महा तर सभी को टार्गेक दिया गया है कि 95% हर हाल में हम लोगों को सभी स्कीम अचीव कर लेना है जितने भी लाबुक है उसको निरंतर भुपतान किया जाए किष्टों का और घरों को कम्प्लीट कराया जाए साथी जो भी लाबुक प् इसमें प्रधान मंत्र यवास यजना में जो भी लाबुक को प्रथम किष्ट मिलता है या सांक्शन होता है उसको 90 दिन की मजदूरी मिलती है मन्रेगा से सभी लाबुक जो जुड़े वह हैं उनको मन्रेगा की मजदूरी दिलवाई गई है और जिन भी लाबुका खाता सक मन्रेगा का लाब नहीं मिला है उस पर भी हम लोग भुक्तान करवा रहे हैं उससे फाइदा यह होता है कि उसको नहीं सिर्थ प्रधान मंत्र यवास योजना का एक लाग भी सगार रुपे मन्रेगा की नब्बे से सौ दिन की मजदूरी मिल जाती है और लोहिया स्वच भी अगर किसी भी तरह का परिवाद आता है उस पर हम जाच करवाते हैं और कहीं भी अन्यमित्ता पाई जाती है तो कारवाई भी करवाई जाती है स्वयम मैं और हमारी DRDA की टीम भी पूरी डिरेक्टर DRDA वमन सभी आफिसर्स प्रती सफ़ता कोई ना कोई ब्लॉक या पंचायद भ्रह्मन करते हैं वहाँ पर सभी आवासों का कारे देखते हैं और समिक्षात्मक बैठग भी की जाती है विष्ले एक वर्ष में हम लोगों ने अनुमित्ता पाने पर दो आवास सहे को अनुबंद भी रद किया है और राशी के विए वसूली करते आ रहे हैं तो जिस भी तरह का अगर परिवाद या अनुमित्ता होगा उसका कट होता है लेकिन मुखनमंत्रि आवास योजना का लाख उनके लिए डैर होता है जो योगे लाख और किसी कारणवश प्रदान मंत्रि आवास योजना की सूची में उनका नाम नहीं आए पाए हैं तो दरबंगा चिला में हम लोगों ने एक सर्वे करवाया था, लेकिन कोविड और आचार सहीता की वज़े से वो सर्वे बंद हो गया था, अभी आचार सहीता, MLC एलेक्शन की साथ एप्रिल को हट जाएगी, उसके बाद हम लोगोना उसका सर्वे शुरूर करवाएंगे, जुची विभाद को आजो गुदन के लिए भेज की आचारी